27 दिसंबर 1907 को एक ऐसे वीर क्रांती बालक का जन्म हुआ जिसने अपना नाम सुनेहरे अक्षरों में भारत के जिहास में लिखवा लिया वह बालक उस वक्त में कुछ ऐसा कर गुजरा जिसके कारण आज की पीड़ी उसे बड़े गर्व और सम्मान के साथ याद करती है मैं हूँ बगत सिंग मुझे अपने भारत को इन अग्रेजों से आजाद कराना है अखिर कौन है ये अंग्रेज इन्होंने हमारे पुर्जों को क्यों मारा क्या कसूर था उनका वो तो जिर्फ हमारे भारत को इन अग्रेजों से आजाद कराना चाते थे अखिर कौन है ये आखिर क्यों आया अंग्रेज मारे भारत में? देखते ही देखते समय बीटता चला गया. अंग्रेजों के जुल्म भारत वासियों पर बढ़ते चले गए. वैनन्हा बालक मन में उमरते सवालों और दुखों को लिए युवा अवस्था में प्रवेश कर गया. अब भगत सिं अंग्रेज सरकार के जुल्म भारत वासियों पर दिन बादिन बढ़ते जा रहे थे. हर भारतिये से उसकी जमीन का लगान मांगा जाता था. तुम्हे अपने लैंड का लगान देना होगा. कहां है तुमारे लैंड का लगान? जे रहा साब. Keep it here. Next. सहाब सहाब मेरे पास कुछ नहीं है. सहाब रहाम करो. सहाब रहाम करो. I don't care. You have to give. सहाब ये रही मेरी पगड़ी. चाचा ये क्या कर रहे हो? आप अपनी पगड़ी ही नहीं. अपनी आन, बान, शान सब इनके पैरों में डाल रहे हो. कभी कोई ऐसा काम मत करो. जो तुम्हें तुम्हारी ही नजरों में गिरा दे. हाँ चाचा, भक्त सही कहा रहा है. हमारे होते हुए आपको अपनी इजद इन गोरों के पैरों में डालने की कोई जुरूरत नहीं. अब वो दिन दूर नहीं, जब हम इने अपने दे से खडेर देंगे. भारत माता की जै, बन्दे मातरम. कोई है कोई है मुझे भगज से मिलना क्या काम है तुम्हें भगज से बोलो मैं ही भगज से आपके लिए पंडी जेने पत्रे बेजा है क्या है इस पत्र में वैसे तुम्हारा नाम क्या है और भी तो कई पार्टियां हैं हमारी पार्टि में है क्यों शामिल होना चाते हो उनसे जागर क्यों नहीं मिल लेते दोस्त जब अंग्रेजी पुलिस के दो डंडे पड़े तो सारी अकट ठंडी बढ़ जाएगी और जिस रहा पर तुम चलना चाते हो वहरा कांटों से भरी क्या चल पाओगे मैं बारत माता की कसम काता हूँ वह दिन आएगा है नहीं जब मात प्रकतदारी और काल का कलंक लगेगा मार देंगे या मर मिटेंगे देश के ले बुश कर मिटेंगे अब हमारे दिल में है, लेख नाये जोर जिकना, बास हुए का दिल में है, बास हुए का दिल में है, इनकलाब इनकलाब! अब हमने बंब बनाना सीख लिया है अब कोई योजना बनाने पड़ेगी हमारी पार्टी का मतलब खून खराबा नहीं है बलकि देश की अजादी है अब हम अंग्रेजों की असेब्ली में बंब फोड़ कर खुद को गिरफतार करवाएंगे अब इसी तरह हम अपनी अवास देश की जनता तक पहुंचाएंगे अब बड़ा धमाका होगा इस कारी के लिए भगत सिंग, राजगरू और सुप्देव को चना उन्होंने असेब्ली में ऐसी जगा बंब पेका जहां किसी को मानी नहीं है और असेब्ली में ही उन्टी के रफतारियां हो गए तुरू सुप्देव हाजिर हो सर्फिरो शी की दर मनना अख हमारे दिल से वे ने किनाने जोर कितना वातु अपता दिल में है इंकलाब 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 इंकलाब। My lord, can I perceive this case? इंकलाब। What do you mean by इंकलाब इंकलाब इंकलाब। इनकलाब एक लड़ाई है जुलम और नाइन साफी के खिलाब इनकलाब एक हचार है आदमी पर आदमी का शोशन रोकने के लिए चुक्रिया ये सब बताने के लिए अगर समझी गए हो इनकलाब का मतलब इन हिंदुस्तानियों ने हमारे सैनिको पर बंप भोड़ा है जो कि ये कानूनी अपराद है यह तीन भगत सिंग राजगुरू और शुक्देव इसके में कंफ्रिक्ट है इन तीनों को धारा 302 के तहट फासी की सजा होनी चाहिए मैलोड फासी की सजा अदालत ने वगत सिंग राजगुरू और सुक्देव को थमारा 139 के अंतर गर अपराधी होशित किया और साथ अक्टूबर 1930 को अदालत ने उन्हें फासी की सजा सना गी अब मा का दिल उसको तहल गया जब उसे पता चला कि उसके लाल को जीते जी मौत के मूँ में ठकेला जा रहा है भगत सिंग को लाया जाए मा तेनु था खुशी होनी चाहिए आज तेरा पगत देश्प्री कुर्बान होन जा रहा है खुशी अजय का दिल चुशी होनी तेरा जाए तेरा जा जया जा पकत सब्सकुर्ड़ाइ झाल कि आए लोगाई भूम एपंसी उने बाले लोगाई उस्रे हो इस उमर में एक नोजबरा दिल्टार बोरु से पुर्या करने सपना थाज में पच्पन विच्ची वह एक लिया सी इस मिटिन अजात कर वोना ही मेरा मकसद है अजाद हो जायेगा ओके तुम्हारी कोई लाज विश आखरी को आई है भारत की इतिहास ने वो काला दिन आखे 23 मार्श 1931 को आगया भारत के तीन नौजवान राजगुरू सुकदेव और भगत सिंग को अंग्रेजों द्वारा फांसी के तक्ते पर लटकाने का पर्मान जारी किया गया अंग्रेजों ने क्रांती की दिस्टिंगारी को दबाने की कोशिश की वैसमुच्चे भारत में फैल गई एक भगत सिंग के स्थान पर अनेको भगत सिंग अपनी मातर भूमी के लिए बली देने को तत पर थी आज आजादी के पंजंतर में महोतसव के दिन आओ उन देश भगतों को राश्टिकान से सन्लियूट करें यंदे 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 यंद